इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Ferilast Tablet एक पोषण पूरक है जिसका उपयोग आमतौर पर शरीर में आयरन और फोलिक एसिड की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है, जिससे अनीमिया हो सकता है। यह विभिन्न शारीरिक कार्यों का समर्थन करता है और समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, फेरस एस्पार्टोग्लाइसिनेट आयरन की कमी से होने वाले अनीमिया को प्रबंधित करने में मदद करता है, मांसपेशियों की कार्यप्रणाली में सुधार करता है, मस्तिष्क के स्वास्थ्य में सहायता करता है और समग्र ऊर्जा को बढ़ाता है। दो, एल मिथाइल फोलेट समग्र हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करता है, गर्भावस्था के दौरान स्वस्थ भ्रूण विकास को बढ़ावा देता है और कुछ जन्म दोषों को रोकने में मदद करता है। तीन, कैल्शियम हड्डियों और दांतों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है और मांसपेशियों के कार्य को बढ़ावा देता है। चार, विटामिन डी तीन ऊर्जा के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है और शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है। पाँच, विटामिन बी बारह स्वस्थ मस्तिष्क कार्य, तंत्रिका तंत्र और लाल रक्त कोशिका उत्पादन का समर्थन करता है। छह, जिंक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली कार्य का समर्थन करता है, घाव भरने में मदद करता है और मुहासे और अन्य त्वचा स्थितियों के इलाज में भूमिका निभाता है। सात, विटामिन सी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद करता है, स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देता है और कोलेजन निर्माण में सहायता करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।